Hi guys, welcome once again. Guys, आज की इस video में आपको bataungi कि voter id card banane ke liye aap apna account kaise bana sakte hain. Voter id card banane ke liye sabse pehla step hota hai Election comission of India की website पे account banana. Guys, अगर आपका voter id card नहीं बना है और आप voter id card banana chahte hain तो इस video को last तक ज़रूर देखिएगा। इसके लिए मैं चलती हूँ ब्राउज़र पे। तो आप देख सकते हैं मैं मोजिला फायरफॉक्स ब्राउज़र पे आ चुकी हूँ। एड्रेस बार में हमें टाइप करना है H T T P S colon double forward slash voters dot E C I dot G O V dot in. तो हम वोटर्स सर्विस पोर्टल पे आ चुके हैं। गाइज़, यहाँ पे आप form 6 देख सकते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है new registration for general electors. अगर आप india के nagrik हैं और आपकी उम्र 18 साल हो चुकी है तो आपको Form 6 भरना है। अगर आप NRI हैं तो आपको Form 6A भरना है। तो मैं फिल Form 6 पे क्लिक करती हूँ। मैं लॉगिन पेज पे आ चुकी हूँ। गाइज़, यहाँ पे मेरा Account नहीं बना हुआ है। यहाँ पे साइन अप का एक ऑप्शन है, मैं उस पर क्लिक करती हूँ। गाइज़, अब हमें साइन अप करना है। तो यहाँ पे इंडियन रेजिडेंट इलेक्टर पहले से सिलेक्टेड है। क्योंकि हम india के nagrik हैं तो हमें यही वाला ऑप्शन सिलेक्टेड रहने देना है। हमें यहाँ पे सबसे पहले मोबाइल नंबर एंटर करना है, उसके बाद ईमेल एड्रेस एंटर करना है, उसके नीचे कैप्चा एंटर करके कंटिन्यू पे क्लिक करना है। तो मैंने सारी डिटेल्स एंटर कर दी है। अब मैं कंटिन्यू पे क्लिक करती हूँ। अब मैं अगले पेज पे आ चुकी हूँ। यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना फर्स्ट नेम एंटर करना है, उसके बाद लास्ट नेम एंटर करना है, फिर उसके नीचे आपको अपने पसंद का पासवर्ड एंटर करना है, फिर आपको वही पासवर्ड दोबारा एंटर करना है और रिक्वेस्ट OTP पे क्लिक कर देना है। अगर आपका लास्ट नेम कुछ भी नहीं है तो आप उसको खाली छोड़ सकते हैं। मैंने यहाँ पे सारी डिटेल्स एंटर कर दी है। अब मैं रिक्वेस्ट OTP पे क्लिक करती हूँ। अब हमारे मोबाइल नंबर पे जो OTP आएगा वो OTP एंटर करके हमें वेरीफाई पे क्लिक करना है। तो मैंने OTP एंटर कर दिया। अब मैं वेरीफाई पे क्लिक करती हूँ। अब यहाँ पे हमें एक मैसेज शो कर रहा है, you are successfully signed up, kindly log in with your new credentials. मतलब हमने सक्सेसफुली अपना id बना लिया है। अब हमें लॉगिन करना है, तो मैं लॉगिन पे क्लिक करती हूँ।
अब मैं लॉगिन पेज पे आ चुकी हूँ। सबसे पहले हमें रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर एंटर करना है, उसके बाद पासवर्ड एंटर करना है और उसके नीचे कैप्चा एंटर करके रिक्वेस्ट ओटीपी पे क्लिक करना है। और ध्यान देना कि आपको वही पासवर्ड एंटर करना है जो आपने थोड़ी देर पहले सेट किया था। तो मैंने सारी डिटेल्स एंटर कर दी है। अब मैं रिक्वेस्ट ओटीपी पे क्लिक करती हूँ। अब हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे जो ओटीपी आएगा वो ओटीपी एंटर करके हमें वेरीफाई एंड लॉगिन पे क्लिक करना है। मैंने ओटीपी एंटर कर दिया है। अब मैं वेरीफाई एंड लॉगिन पे क्लिक करती हूँ। जी हाँ गाइज़, आप देख सकते हैं मेरा लॉगिन हो चुका है। सबसे ऊपर आप देख सकते हैं मेरा नाम शो कर रहा है। गाइज़, इस वीडियो मैंने आपको बताया कि आप voter id card banane ke liye अपना Account kaise bana sakte hain. तो गाइज़, agli video में आपको bataungi कि voter id card का फॉर्म ऑनलाइन kaise bharna है। उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। तो इसी तरीके की और भी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। Thanks for watching, thank you.